हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे कि Redmi के फ़ोन में double tap to wake up या double tap to turn on screen या ऑफ वाली सेटिंग आप कैसे कर सकते हो, ये आपको कहाँ मिलेगा और अगर आप इसकी सेटिंग कर रहे हो पर ये काम नहीं कर रहा है तो मैं आपको बताऊंगा कि इसकी क्या वजह है और ये कैसे ठीक हो सकती है। तो आइए जानते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको मिलेगा कैसे। सेटिंग में जाइए, सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलेगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले या आपको मिलेगा डिस्प्ले, दोनों में से एक में मिलेगा आपको ये ऑप्शन। तो अगर आपके फ़ोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है तो इसे ओपन करें। यहाँ पे आपको मिल जाएगा डबल टैप टू वेक और टर्न ऑन स्क्रीन या ऑन ऑफ वाला। यहाँ नहीं मिलती है तो आपको मिलेगी ये चीज़ डिस्प्ले के अंदर, देख लीजिए, वरना आपको ऊपर सर्च करने पर भी मिल जाएगी। तो मैं सर्च करता हूँ double D O U B L E double, तो यहाँ पे ऊपर ही आ चुकी है। हम इस पर टच करेंगे तो उसी पेज पे हम पहुँच गए हैं। बारी आती है, आपने इसे ऑन कर दिया है या ऑफ़ कर दिया है, पर ऑन कर दिया है तो काम नहीं कर रही है ये। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी हम कर रहे हैं तो ये काम नहीं कर रही है, पर जब हमारा फ़ोन ऑफ रहता है तब हम करते हैं तब हमारा फ़ोन चालू हो जाता है, पर ये यहाँ पे काम नहीं कर रही है। तो ये क्या है, ये कैसे होगी, मैं बताता हूँ। तो दोस्तों, जो नए Redmi के फ़ोन आए हैं, जो 2020-21 में नए मॉडल आए हैं, उसमें इसमें एक दिक्कत देखने को मिली है। जो डबल टैप वाला फीचर है वो लॉक स्क्रीन पे यहाँ पे तो काम करेगा, पर वो यहाँ पर यानी लॉक खोलने के बाद यहाँ पर काम नहीं करेगा। वो सिर्फ यहीं पे काम करेगा। जैसे कि यहाँ पे ऑन हो गया है, अभी यहीं पे काम करेगा जब तक आपकी फ़ोन की स्क्रीन लॉक है तब तक काम करेगा, उसके बाद काम नहीं करेगा। तो मैं दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे हम डबल टैप करते हैं तो ये बंद हो जाएगा और डबल टैप करने से खुल जाएगा, पर जैसे ही हम लॉक खोल देंगे तब ये काम करना बंद कर देगा। तो हो सकता है ये Redmi की तरफ से एक बग हो जो कि शायद सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद आपको दिक्कत देखने को ना मिले, या हो सकता है ये परमानेंट इशू हो और ये हर फ़ोन में आ रहा है। Redmi के जो लेटेस्ट फ़ोन आ रहे हैं उस फ़ोन में ज़्यादातर फ़ोन में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो शायद आप समझ गए होंगे, ऐसा नहीं है कि वो फीचर काम नहीं कर रहा है, फीचर काम कर रहा है, पर वो सही से वो अपनी जगह पे काम नहीं कर रहा है जहाँ पे करना चाहिए, वो यहाँ पर काम कर रहा है बस। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।